दोस्तों आपने तो ये चीज नोटिस किया ही होगा कि जब वर्षा होता है तो गाइस उस समय जो है कि आसमान पर इंद्रधनुष जिसे रैंबो कहते हैं गाइस बनता है। गाइस क्या आपने कभी इसके पीछे का रीजन जानने का कोशिश किया है कि आखिर indradhanush kaise banta hai? तो गाइस चलिए आज इस वीडियो में मैं आपको बताता हूं कि आखिर indradhanush kaise banta hai. तो guys without any time waste let get start. दोस्तों मैं आपके जानकारी के लिए बता दूं कि हमें सूर्य का प्रकाश सफेद कलर का नजर आता है, लेकिन गाइस यदि हम इस सूर्य के प्रकाश को किसी प्रिज्म से होकर गुजारते हैं तो वो गाइस वह जो है कि सात रंगों में विभक्त हो जाता है, यानी कि बट जाता है, सात रंगों में तब्दील हो जाता है गाइस, जिसे प्रकाश का विक्षेपण कहते हैं। अब गाइस अब आसमान में ऐसा क्यों होता है कि वह इंद्रधनुष का रूप ले लेता है? तो गाइस होता क्या है कि जब भी वर्षा होता है तो गाइस वर्षा की छोटी छोटी बूंदें आसमान पर बहुत ही बड़ी संख्या में रह जाता है। अब गाइस होता क्या है कि जब सूर्य का प्रकाश इन बूंदों से होकर गुजरता है तो गाइस उस समय होता है क्या है, यह सात रंगों में विभक्त हो जाता है गाइस, जिस प्रकार प्रिज्म के साथ होता है। यानी गाइस ये जो पानी की बूंदें हैं वह एक तरह से प्रिज्म का काम करता है, ये प्रकाश को सात रंगों में विभक्त कर देता है गाइस, जिसके कारण हमें नीचे से इंद्रधनुष नजर आता है। और गाइस इसी वजह से होता है गाइस, यानी कि हम कह सकते हैं कि विक्षेपण के कारण ही इंद्रधनुष बनता है। गाइस जब भी सूर्य का प्रकाश यानी कि छोटी छोटी बूंदों से होकर गुजरता है तो गाइस उस समय प्रकाश सात रंगों में विभक्त हो जाता है, जिसके वजह से ही आकाश में इंद्रधनुष का निर्माण होता है। यानी गाइस हम कह सकते हैं कि जब सूर्य का प्रकाश ये पानी की इन छोटी छोटी बूंदों से होकर गुजरता है तब इंद्रधनुष का निर्माण होता है। दोस्तों सूर्य की किरणें इन छोटे छोटे पानी की बूंदों से अपवर्तित तथा परावर्तित होने के कारण ही रेनबो मीन्स की इंद्रधनुष का निर्माण होता है। तो गाइस आई होप कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी और समझ में आ ही गया होगा कि आखिर आकाश पर indradhanush kaise banta hai, rainbow कैसे बनता है। तो गाइस वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।